Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूं, देखिए बात करेंगे तीन Stocks की। Stock Market में पैसा कमाना बहुत ही आसान हो जाता है अगर आप सही रास्ते से चलो तो। अब आप कहोगे सही रास्ता क्या है? देखिए सही रास्ता लर्निंग के बाद अर्निंग का है। इजी अर्निंग तभी आपको लगेगी जब आपके पास लर्निंग होगी और आप रिस्क को मैनेज करके कैलकुलेट करके चलोगे, क्योंकि stock market investment are subject to market risk. हर जगह पे आपने सुना होगा, देखा होगा, लेकिन अगर आप फिर भी मैनेज नहीं करते रिस्क को तो बहुत ही खतरनाक सिचुएशन पे आप हो। बहुत ही Stock Market अपने आप में एक बहुत ही डेंजरस मैं कहूंगा जगह है जहां लोग अपना सारा पैसा गंवाते हैं। इस चीज को ध्यान रखें। इसीलिए रिस्क मैनेजमेंट आपने हमेशा टेलीविजन में इधर उधर सब जगह एड सुना होगा, stock market investment are subject to market risk, ये सुना होगा, लेकिन इसको अमल करना इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे जो हम बात करते हैं हमेशा लर्निंग की बात करते हैं अर्निंग से पहले। तो इन तीन Stocks का धमाका देखिए, और ये Stocks ऐसे नहीं है, यहाँ पे जो हमारे एनालिसिस के मेंबर्स हैं इनको पहले ही एनालाइज करके आपके सामने रख देते हैं। और उसके अलावा कुछ वीडियोज हम भी आपके लिए क्रिएट करते हैं इन Stocks की, और आप देखिए इनको और सीखिए समझिए। और आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, अगर आप रिटेल निवेशक हो और बिना लर्निंग के मार्केट में कूद रहे हो कि भाई लगा दो आंख बंद करके पैसा, तो फिर आप बहुत गलत कर रहे हो, ये मैं आपको बता दूं। क्योंकि अगर आप रिस्क को मैनेज करोगे तो बहुत ही मतलब ये है कि हाँ आप कभी-कभी पैसा कमा सकते हो, लेकिन डूबने के चांसेस बहुत ज्यादा होंगे, इस चीज को ध्यान रखें। तो चलिए बात करते हैं इन तीन Stocks की। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और technical analysis के लिए आप membership ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। अब मैं सीधे आपको जो स्टॉक की तरफ लेके जाऊंगा, ये देखिए पहला स्टॉक हमारे पास यहाँ पे है सेंचुरी टेक्सटाइल। इसकी बात करते हैं सबसे पहले। देखिए सेंचुरी टेक्सटाइल, अब इस स्टॉक को देखिए, ये स्टॉक ने सेंचुरी ने आज बहुत ही जबरदस्त तेजी दिखाई थी और 344 के लेवल का हाई बनाया था और ओपन 317 पे हुआ था। अब आप कहोगे यार इतनी जबरदस्त तेजी, अगर ये पहले पकड़ में आ जाता तो बहुत ही अच्छा होता। ये आपके मन में क्वेश्चन होगा, लेकिन अभी हम आपको डिटेल में बताते हैं, बारीकी से इसके बारे में बताते हैं। और यहाँ पे जो बाकी आप ये कहोगे स्टॉक करता क्या है, देखिए जब technical analysis की बात आती है, देखिए प्रॉफिट ग्रोथ 57%, बहुत सारे पैरामीटर यहाँ पे आप देखोगे फंडामेंटल पे, लेकिन एंट्री एग्जिट चाहे स्टॉक अच्छा हो या ना हो, entry exit planning profit booking, ये सब आपके पास एक एज होता है technical analysis का। तो इसीलिए मैं आपको कहता हूं कि आपको अगर सीखना है तो आप ज्वाइन कीजिए membership, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। आप ये तो पहला स्टॉक है, बाकी दो स्टॉक मैं आपको दिखाता हूं। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक आज की डेट में सुबह सुबह ही रडार में आ गया था और हाई देखिए छत्तीस रुपए बीस पैसे का हाई बनाया। और उसके बाद मैं बात करूंगा technical analysis पर भी आपको लेकर चलूंगा। उज्जीवन फाइनेंशियल सर्विसेज ये आज की डेट में देखिए 245 पे ओपन हुआ था, 253 का इसने हाई बनाया, ये भी रडार में आ गया था। अब आप कहोगे कैसे ये रडार में आए, सबसे पहले मैं आपको डिटेल दिखाना चाहूंगा।
डिस्कशंस दिखाना चाहूंगा। सबसे सुबह जब हम एनालिसिस यहाँ पे मैनेज कर रहे थे उज्जीवन की, तो दिखा हमको कि भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटअप नौ बज के सत्ताईस मिनट पे ही इसको पकड़ लिया गया था और मेंबर्स के साथ शेयर किया गया था, जो हमारा प्राइवेट ग्रुप यहाँ पे है। लर्निंग के बाद जो नेक्स्ट स्टेज यहाँ पे हमारे पास आती है, क्योंकि वीकली का करेक्शन पानी पी के उठने लग गया था स्टॉक, तो अभी तो स्टार्टिंग है, मैं आपको बता दूं अभी तो स्टार्टिंग है, आगे और भी भाग सकता है, जस्ट स्टार्टिंग है, लेकिन रिस्क हमेशा मैनेज करके चलना है। अगर आप सोच रहे हो कि भाई ढाई सौ रुपए का शेयर तीन सौ जाएगा तो भाई कितना आपका रिस्क हो, वो कैलकुलेटेड होना चाहिए पहले ही, एंट्री से पहले रिस्क को मैनेज करना। तो उसके बाद जरा देखिए यहाँ पे लोगों ने क्या किया, उज्जीवन स्मॉल करेक्शन इन पांच मिनट, फिर डिटेल में बताएगी उन्होंने कि भाई नाउ दो सौ पचास टच्ड। अब जैसे जैसे, क्योंकि Intraday Trading में क्या होता है, प्रॉफिट को बुक करना इंपॉर्टेंट होता है, तो देखिए सीधे सीधे 251 booked sir, did I book at right time? अब ये क्वेश्चन है भाई, इंट्राडे में बुकिंग तो करनी पड़ती है, प्रॉफिट बुकिंग, अलग अलग लोगों का अलग अलग बुक्ड सर बुक्ड सर पूरे पूरे रिप्लाईज आने लग गए, भाई ठीक है टाइम है। फिर हमने यहाँ पे सेकंड जो इसी का एक छोटा शेयर है उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक, उसके साथ शेयर किया चार्ट कि हाँ भाई देखिए यहाँ पे क्या है, देखिए Ujjivan small finance I entered 60 minute detail देखिए 35.4 पे ऑलरेडी ये एंटर कर चुके थे, बहुत ही बढ़िया बात भाई। उसके अलावा सेंचुरी टेक्सटाइल, ये तो कई दिनों से लोग रडार पे है भाई, बहुत दिन से इसमें कंसोलिडेशन चल रहा है, कब आएगा, keep in radar for breakout. देखिए बहुत टाइम से ये लोग अपनी रडार में लेके चले थे सेंचुरी टेक्सटाइल को कि इसमें ब्रेकआउट आने वाला है, कभी भी भाग जाएगा। अब आप कहोगे यार ये तो बहुत ही खतरनाक है technical analysis, यहाँ पे तो चीजों को हम पहले ही पकड़ लेते हैं, तो लेकिन इसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ती है, मतलब अपना एक व्यू पॉइंट, अपना एक थीसिस, अपनी एक डिटेल बनानी पड़ती है कि हम चीजों को अगर पहले ही पकड़ना सीखें, समझना सीखें और कम से कम रिस्क के साथ, यहाँ की यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात है कम से कम रिस्क के साथ। जैसे मैं आपको कहता हूं कि हमेशा ये आपका अप ट्रेंड है, अप ट्रेंड ये स्टार्ट हो गया, अब आप कहना चाहते हो मैं यहां पे एंट्री करूं तो आपका रिस्क सबसे कम होता है यहां पे, तो यहां पे एंट्री करने के लिए आपको चीजें समझनी होती है। यहां पे आपका मिनिमाइज रिस्क होता है क्योंकि इसके नीचे पे ही आपका स्टॉप लॉस होता है, तो यहां पे आप जितना भी जो आपका रिवॉर्ड होता है वो बहुत ही खतरनाक होता है, लेकिन रिस्क बहुत ही कम होता है और बहुत ही फायदे का सौदा ये होता है। सबसे पहले देखिए स्टॉक में ट्रेंड अप ट्रेंड में है और जब मौका मिले आपको इन करेक्शंस का, करेक्शन के रिजोल्यूशन का, वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब मैं तीनों Stocks के आपको टेक्निकल पे लेके चलूंगा एक एक करके। देखिए सेंचुरी टेक्सटाइल की बात करते हैं तो बहुत टाइम से कंसोलिडेशन में जरूर था ये, और ऐसा लग रहा था भाई कभी भी ब्रेकआउट आ सकता है। तो आज की डेट में यहाँ पे सुबह सुबह ही मेंबर्स ने इसको पकड़ने की कोशिश करी, समझने की कोशिश करी, तो 320 के लेवल से ही सीधे 344। अब सोचिए इंट्राडे के अंदर अगर आप एक तीन सौ रुपए के शेयर में चौबीस, क्या मैं कहूंगा चौबीस चौबीस रुपए की अर्निंग कमा पा रहे हो तो कितनी अच्छी बात है, कितनी पॉजिटिव बात यह है। अब ये तो एक स्टॉक है। अब उज्जीवन को देखते हैं, यहां पे अगर मैं उज्जीवन की बात करूं तो ये स्टॉक क्यों रडार में था, ये स्टॉक हमारी रडार में यहां पे पहले आ गया था पिछले कुछ वीक का करेक्शन। अब इसको ध्यान से देखिए, इस पॉइंट को ध्यान से देखिए, मैं आपको इसको डिटेल में बताने की कोशिश करूंगा, समझाने की कोशिश करूंगा क्यों ये रडार में आया उसको भी बताने की कोशिश करूंगा। देखिए ये बॉटम पॉइंट इसका बना था 120 के लेवल पर। आप कहोगे यार ये तो 120 तक गया था, आप 240 पे जब ये डबल हो चुका है तब आप कह रहे हो देखिए भाई बॉटम पे रिस्क लेना हमारे तो बस की बात होती नहीं है कि बिल्कुल लो पे शेयर को कभी भी किसी भी शेयर को खरीद लो, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास जब तक जब तक हमारे पास एक मैं कहूंगा रिस्क मैनेजमेंट की चीज नहीं होगी तब तक हम उसमें इन्वेस्ट करना डर लगता है। भाई हमें तो डर लगता है, आपको लगे ना लगे, हमें तो डर लगता है जब तक उसमें। अब हाँ ये करेक्शन रेजोल्यूशन होता है तो यहां पे फिर भी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि यहां पे हमें पता है हमारा रिस्क जो है इस लेवल तक का है। सोचिए, ये मैं आपको इसीलिए बता रहा हूं क्योंकि ये रिटेल निवेशक हमेशा गलती करता है। यहां पे हमको पता ही नहीं भाई हम कहां तक रिस्क लें, कैसे रिस्क लें, तो हम सोचेंगे क्योंकि यहां पे हमारा हायर लो बन चुका है और ये करेक्शन रिजॉल्व होगा तो हम इसमें एंट्री कर सकते हैं। और ये लेवल जो है, अब आप कहोगे यार ये तो 120 से 180 आ गया, हमारा तो 60 रुपए का प्रॉफिट चला गया। देखिए भाई 60 रुपए का प्रॉफिट जाए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन जो एग्जिस्टिंग जो अपना पैसा है वो नहीं जाना चाहिए। प्रॉफिट तो मार्केट में आता रहेगा जब आपके पास अपना पैसा सेफ रहेगा। इस चीज को याद रखें, आपका अपना पैसा सेफ रहेगा तो प्रॉफिट आता रहेगा। फिर देखिए अगली रैली आती है बहुत तेजी से। अब इस रैली को अगर आपको पकड़ना है तो फिर छोटे टाइम फ्रेम में जाना पड़ेगा, और लेकिन अब हम वेट कर रहे थे करेक्शन का। करेक्शन की उम्मीद, बिल्कुल करेक्शन आई और ये करेक्शन आती हुई दिखी डेफिनेटली। अब इस करेक्शन को आते हुए अब आई रिजोल्यूशन की बारी। देखिए ये रिजोल्यूशन इस वीक में अभी स्टार्ट हुआ है, just started, completely not resolve but just started मैं कहूंगा रिजोल्यूशन। लेकिन हमारे पास हमारा स्टॉप लॉस है 220 का। अब आपको अगर 220 के जस्ट नीचे 215 218 जो भी करो, इस लाइन के बॉटम के थोड़ा सा नीचे दो चार पॉइंट थोड़ा सा सेफ साइड रखने के लिए, तो अपने पास अपना स्टॉप लॉस भी है। और यहाँ पे ऑलरेडी 240 के आसपास का एंट्री लेवल। अब देखिए कहां तक ये शेयर जाता है, कंप्लीटली रिजॉल्व हो जाएगा। अब एंट्री पॉइंट की बात करते हैं, देखिए हम एंट्री पॉइंट वो डिपेंड करता है आपके एक्सपीरियंस पे। धीरे धीरे आप अगर एक्सपीरियंस हो तो आप यहीं से एंट्री स्टार्ट कर दोगे। आप कहोगे नहीं मैं तो कंप्लीटली ब्रेकआउट इसको होने दूंगा, तो आप 270 280 पे एंटर करोगे। अब ये देखिए, और ऊपर से टू हंड्रेड, 200 का जो वीक्स का एसएमए वो काफी ऊपर है, 320 के आसपास है, तो वहां तक आपका टारगेट भी हो सकता है। तो टारगेट तो भाई जब चीजें बिगड़ जाएंगी तो आप जल्दी भी निकल सकते हो, ये भी सिचुएशन है। अब इसको डेली टाइम फ्रेम पे देखिए, डेली टाइम फ्रेम पे आपको यार हाँ एक पॉजिटिविटी सी दिख रही है, जो करेक्शन बहुत टाइम से चल रहा था वो रिजॉल्व होता हुआ नजर आ रहा है, एक हायर लो हायर हाई की सीरीज बनती हुई नजर आ रही है। ये लेवल था, देखिए इस लेवल को देखिए, और आपका ये लो पॉइंट आपका स्टॉप लॉस, और धीरे धीरे चीजें रिजॉल्व होती हुई चल रही है। देखिए अब आपको यार इसमें तो धीरे धीरे करके ये ब्रेकआउट, अब ये सिचुएशन देखते हैं कैसी होती है, क्योंकि मार्केट में अगर हम पॉजिटिविटी सोच रहे हैं तो स्टॉप लॉस हमेशा लगाते हैं, हेलमेट हमेशा पहन के चलते हैं। जरा देखिए अब इसी को ही मैं दूसरे टर्म्स में, यानी कि जो इसका एक और स्टॉक हमारे पास था उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक जो कि पैंतीस रुपए का शेयर, इसका मैंने अभी 16 अगस्त को वीडियो भी क्रिएट किया था आपके सामने और आप इस वीडियो को देख सकते हो डिटेल में। ये देखिए मात्र पैंतीस रुपए का शेयर भागने के लिए रेडी है, तो भागने के लिए तो रेडी है और आपको यहाँ पे क्लियरली इंडिकेशन दी गई थी, तब ये चौंतीस रुपए का शेयर था, बल्कि थर्टी फोर पॉइंट समथिंग पे ट्रेड कर रहा था और कभी भी भाग सकता है, रैली आ सकती है, स्टॉप लॉस आपका थर्टी वन का। क्लियरली आप इस वीडियो को जरूर देखें, इसका मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा और अभी की सिचुएशन क्या हुई इसमें बिल्कुल। और 16 अगस्त को इसका प्राइस यहां पे था, डाउन जरूर आया, लेकिन वहां से अब इसने पॉजिटिविटी स्टार्ट कर दी और मुझे लगता है धीरे धीरे और पॉजिटिविटी यहां पे देखने को मिल सकती है। 37 के लेवल के बाद हमको जो रियल रैली देखने को मिलेगी उसके बाद ही देखने को मिलेगी और वॉल्यूम भी थोड़ा सा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अब ये क्यों नजर में आया है? अब आपको यार ये क्यों नजर में आया, क्योंकि ये भी करेक्शन में चल रहा है पिछले कुछ टाइम से। रिजोल्यूशन के चांसेस पिछले वीक में जो लायंस अटैक की फॉर्मेशन यानी कि पानी पीने ये स्टॉक आया था, उसके बाद ये लाइमलाइट में आया। वाइंड अप करता हूं यहाँ पे वीडियो को, इन तीन Stocks को देखें जरूर और वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.